दोस्दों आज कल तो fantasy cricket का जवाना है हर IPL के आते ही कुछ दोस्तों के साथ खेलता हूं एक WhatsApp group है हमारी 11-12 बंदों का तो IPL के शुरू होने से पहले हम सब pooling करते हैं कुछ पैसे और फिर tournament के खतम होने के time वो पैसे winner, second runner-up और third place बंदे की बीच हम पाणते हैं इस बार बड़े narrow margin से जीता में वो पूल, सिरफ 25 points से वो जो बैसे मिले, उनसे नए cricket spikes और kit bag खरीदा अल्मोस्त तीन सीजन हो गए और नए वाले खरीदीनी थे मेने बड़ा मज़ा आता है मुझे दोस्तों fantasy cricket केल के क्योंकि मुझे फिर match देखने में ज्यादा interest होता है नहीं तो बाह परेवाब दो महीने का IPL tournament देखना मुश्किल हो जाता है और क्या कि fantasy के साथ दोस्तों के बीच एक fun rivalry हो जाती है और थोड़े बहुत गपे भी लगा सकते हम लोग खेर बात cricket kit और fantasy cricket के बारे में नहीं है आज का वीडियो fantasy cricket से इंट्रो कराने का ये idea था आपको ये बताने के लिए कि आजकल mobile पे अगर कोई game पे ध्यान रखना हो तो वो fantasy है मगर एक time था जब मैं और भी video games को अपना ज्यादा समय दिया करता था और वो ये team थे games खेलिए games review करिए live streaming करिए games का और दोस्तों में इतना बड़ा गीमत नहीं हूं जैसे के पहले बदा चुका हूं उस channel पे 55 के दिनों में ज्यातर मसूरी के mall road के video game parlors में जाता था Contra, Mario Brothers, Donkey Kong, Street Fighter, Tekken जैसे games खेलने या फिर किसी रई इस दोस्त के घर SEGA खेलता था मुंबई में पच्छपन में पर 1999 में जब मैं इंडिया से अमेरिका गिया college पढ़ने तो मेरे first year roommates में से एक था Russ एक American और वो बंदा जब भी free होता था तो अपने desktop पे एक game खेलता था जिसमें रंब रंगे blocks drop होते थे और फिर गायब और फिर एक अवाज आती थे एक deeping sound मैं अपने top bunk से नीचे इस बंदे रस को देखता था और सोचता था कि यार ऐसा क्या है इस game में कि ये free होकर घंटों तक खेलता है ज़रूर ये डफर होगा पढ़ाई में ध्यान नी होगा इसका मुझा फिर exam के time ये बनता टॉपर निकला और मैंने कहा अच्छा जी दिन रात video game खेल कर टॉपर बना हुआ ही फिर एक दिन मैंने रस से पूचा कि मैं ट्राइ करू ये game और फिर पहली बार मैंने tetris खेला था ये game desktop के जमाने में बहुत popular था और उससे पहले game boy के समय 9.30 के time और ये वो game था जिसने almost मुझे college के first semester fail कर आया tetris भाई साहाब मैंने इतना खेला वो game के पूचो मत फिर एक time आया कि मैंने एक और video game खेलना शुरू किया snood और ये मुझसे tetris से भी ज्यादा addictive लगा जब भी free था तो hostel के कमरे जाकर अपने desktop पे खेलता था snood यही वो दो video games थे जो मैंने college के first और second year में खेले उसके आगे एक summer break के लिए जब मैं on campus job कर रहा था तो दोस्तों के साथ एका game खेले होंगे मैंने Nintendo पे और कभी कभा desktop पे उस जमाने का cricket nerds favorite N power test cricket और वो tetris और snood के मुकाबले का जसका फिर लगा 2004 में जब stick cricket नाम का online game आया तब तक job लग गई थी अमेरिका में मगर जॉब से फ्री होकर stick cricket बहुत खेला मैंने इतना कि वहां से एक बार एक free t-shirt में मिला 2005 में फिर 2005 से लेकर 2016 मैंने कोई ज्यादा video games नहीं खेले मगर इंडिया लॉट के पहली बार company से जब laptop मिला तो inbuilt solitaire card game बहुत खेला मैंने पता नहीं क्या से बच्पन के दोस्त ने बताया रॉन जो ने बताया कि एक cricket app है stick cricket का और तुम यह शुरू करो बीच में रॉन जो के साथ अपने scores में share करता रहता था मगर फिर उसके scores और उसके achievements देखके यह 2017 की बात है मैंने वह भी बंद कर दिया अभी मेरे अभी मेरे अभी मेरे फोन प को लेकर काफी सवाल आते हैं मेरे इस चैनल पर तो आपको कुछ बता देता हूं अपने experience को लेकर जहां पर mobile और desktop games की बात हो what games do you like? आप कौन से games खेलते हो या खेलते हैं लिख दीजिए नीचे comment section में तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो के साथ take care enjoy your weekend जहिंद